Hello friends, technical tip with study में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज से हम हिस्ट्री का लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि मध्यकालीन भारत को पहले पढ़ेंगे हम, हिस्ट्री ऑफ मेडिवल इंडिया। साथ में आपको मैं इसका पीडीएफ भी दूंगा। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। सबसे पहले हम जान लेते हैं मध्यकालीन इतिहास में हमें क्या-क्या पढ़ना है। भारत पर विदेशी आक्रमण, फिर उसके बाद दिल्ली सल्तनत, स्वतंत्र प्रांतीय राज्य, सूफी और भक्ति आंदोलन, उसके फिर अंतिम में मुगल वंश पढ़ेंगे। इतना पढ़ने के बाद आपका मध्यकालीन इतिहास समाप्त हो जाएगा। आज हम भारत पर विदेशी आक्रमण पढ़ेंगे, जो कि भारत पर अरबों का आक्रमण और भारत पर तुर्कों का आक्रमण है। ये दो टॉपिक को आज हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला, भारत पर अरबों का आक्रमण पहले पढ़ते हैं। मोहम्मद बिन कासिम था जो कि भारत पर पहला अरबों का आक्रमण किया। मोहम्मद बिन कासिम कौन था? पैगंबर मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी उमय्यद खलीफा के सेनापति मोहम्मद बिन कासिम था। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम अरब मुस्लिम था, जिसने सिंध व मुल्तानों को 712 ईस्वी में जीत लिया था। भारत में आक्रमण का उद्देश्य अरब राज्य का विस्तार व इस्लाम धर्म का प्रसार प्रसार था। उस समय सिंध का शासक ब्राह्मणी वंशी राजा दाहिर सेन था। सिंधु क्षेत्रों में अरबों ने सर्वप्रथम दिरहम सिक्का, खजूर की खेती व ऊँट पालन प्रारंभ किया था। प्रथम बार सिंधु वासियों से जजिया कर यानी गैर धार्मिक कर सात सौ बारह ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम द्वारा लगाया गया था। स्पष्टीकरण, भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण के वर्ष के संदर्भ में मतभेद है। बीडी महाजन की पुस्तक के अनुसार मोहम्मद बिन कासिम ने 711 ईस्वी में आक्रमण किया था, जबकि हरीश चंद्र वर्मा के अनुसार यह तिथि 712 ईस्वी में था। पाठक प्रश्नों की प्रकृति को ध्यान में रखकर अध्ययन करें। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ, आपको 712 ईस्वी ही याद रखना है, क्योंकि बहुत सारे बुक में 712 ही ईस्वी लिखा गया है। फ्रेंड्स, अब हम तुर्कों का आक्रमण पढ़ते हैं। सबसे पहले आपको इसको हम फ्लो चार्ट के माध्यम से पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं। सबसे पहले इसमें आता है अल्पतगिन। अल्पतगिन गजनवी वंश का संस्थापक है और गजनी में स्वतंत्र तुर्क राज्य की स्थापना करता है। फिर उसके बाद आता है सुप्तगिन। सुप्तगिन गुलाम एवं दामाद रहता है अल्पगिन का। सुप्तगिन के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्क शासक है। नौ सौ छियासी ईस्वी में सुप्तगिन ने हिंदू शाही राजवंश के राजा जयपाल के खिलाफ एक संघर्ष में भाग लिया। इसमें जयपाल की पराजय हुई।
महमूद गजनी, जो कि गजनवी बोला जाता है, जो कि सुप्तगिन का ज्येष्ठ पुत्र रहता है, जो कि यामिनी वंश का संस्थापक करता है। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम तुर्क शासक, यह उपाधि बगदाद के खलीफा से प्राप्त की थी। भारत पर सत्रह बार आक्रमण या और 1025 ईस्वी में सोमनाथ शिव मंदिर गुजरात पर आक्रमण करता है। फ्रेंड्स, आप इस तिथि को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि सोमनाथ मंदिर से बहुत सारा सोना लूट के गया था। इसके बाद आता है शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी, जो कि मोजुद्दीन मोहम्मद गौरी, भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक, भारत में मुस्लिम साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक यही है। मोहम्मद गौरी के कुछ दास हैं ताजुद्दीन यल्दज, जिसको गजनी बोला गया, और कुतुबुद्दीन ऐबक, गुलाम वंश का संस्थापक यही है कुतुबुद्दीन ऐबक, नसीरुद्दीन कुबाचा, इख्तियारुद्दीन खिलजी। मध्यकालीन भारत में तीन आक्रमण, जो कि 712 ईस्वी में मध्य मोहम्मद बिन कासिम करा, उसका 1027 ईस्वी में महमूद गजनवी ने, और 1175 ईस्वी में मोहम्मद गोरी ने। कुछ इंपॉर्टेंट है जिसको आप याद रखिएगा। भारत पर तुर्कों का आक्रमण, अरबों के बाद तुर्कों ने भारत पर आक्रमण किया। तुर्क चीन के उत्तरी पश्चिमी सीमाओं पर निवास करने वाले एक असभ्य व बर्बर जाति थी। इनका उद्देश्य मुस्लिम साम्राज्य स्थापित करना था। तुर्क बर्बर जाति की थी, इसको आपको याद रखना है। फिर अल्पगिन के बारे में पढ़ते हैं। गजनी साम्राज्य व यामिनी वंश, यानी गजनी वंश का संस्थापक था। यामिनी वंश को हम गजनी वंश भी बोल रहे हैं, जो कि गजनी वंश ही बोला जाता है। गजनी वंश का संस्थापक था। वह सामनी साम्राज्य के शासन अब्दुल मालिक का तुर्क दास था। सामनी साम्राज्य के पतन के बाद उसने मध्य एशिया में अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित किया, जिसकी राजधानी गजनी थी। सेकंड आता है इसमें सुबुतगिन, यह अल्पगिन का दास और दामाद था। भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण नौ सौ छियासी ईस्वी में गजनी के शासक सुबुतगिन ने जयपाल के विरोध किया था। मोहम्मद गजनवी आता है। फिर मोहम्मद गजनवी सुबुतगिन का बड़ा पुत्र था और अपने पिता की मृत्यु के बाद नौ सौ संतानवे ईस्वी में वह गजनी के सिंहासन पर बैठा।
महमूद गजनवी ने भारत पर 1001 ईस्वी से 1027 ईस्वी के बीच 17 बार आक्रमण किया था। इसके आक्रमणों का उद्देश्य यह के धन को लूटना एवं इस धन की सहायता से मध्य एशिया में विशाल साम्राज्य की स्थापना करना था। उसने सिस्थान के राज्य को पराजित कर खलीफा की स्वीकृति नहीं मिली तथापि खलीफा ने यमीनुद्दौला साम्राज्य का दाहिना हाथ व अमीन अल-मिल्लत मुस्लिमों का संरक्षक उपाधि देकर सम्मानित किया। उसने पंजाब के हिंदू शाही वंश के शासक जयपाल को वेहिंद की प्रथम लड़ाई 1001 ईस्वी में पराजित किया। जयपाल को वेहिंद की प्रथम लड़ाई में 1001 ईस्वी में पराजित किया। वेहिंद की द्वितीय लड़ाई 1008 ईस्वी में उसने हिंदू शाही वंश की के ही आनंद पाल को हराया था। उसने थानेश्वर, कन्नौज, मथुरा, सोमनाथ नगरों को विध्वंस कर दिया था। फ्रेंड्स, आपको मोहम्मद गजनवी के बारे में सॉरी मोहम्मद गौरी के बारे में आपको अच्छे से याद रखना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद 1025 ईस्वी में उसका सोमनाथ के शिव मंदिर पर आक्रमण सबसे प्रसिद्ध है। उसने गुजरात के काठियावाड़ में समुद्र किनारे स्थित सोमनाथ मंदिर से भारी मात्रा में संपत्ति लूटी थी। महमूद गजनवी ने अंतिम आक्रमण 1027 ईस्वी में आगरा के निकट भेरा के दुर्ग पर किया था। मोहम्मद गजनवी को भारतीय इतिहास में बुतशिकन के नाम से जाना जाता है। बुत सिकन के नाम से जाना जाता है, यानी मूर्ति भंजक, यानी मूर्ति को तोड़ने वाले के नाम से जाना जाता है बुत सिकन। इस नाम को आपको याद रखना है। महमूद गजनवी के साथ अरबी लेखक अल बेरूनी भारत आया था। यह पुराणों को अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम था। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम था। मोहम्मद गजनवी के दरबारी कवि। महमूद गजनवी के दरबारी कवि थे राजकवि फिरदौसी, फारसी भाषा संस्थापक शाहनामा अल बरूनी किताब उल हिंद लिखा। बेहाकी इतिहासकार अल्बी तारीख ए सुतुगिन। महमूद गजनवी के भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, उसको हम देख लेते हैं। पंजाब सीमावर्ती क्षेत्र जो कि एक हज़ार ईस्वी में उस टाइम वहाँ का राजा था हिंदू शाही राजा जयपाल। फिर पेशावर में एक हज़ार एक ईस्वी में हिंदू शाही राजा जयपाल था।
भटिंडा 1005 ईस्वी में राजा विजय राजा विजय राज था। फिर उसके बाद मुल्तान 1006 ईस्वी में दाऊद करममाथी। फिर उसके बाद फिर से मुल्तान 1007 से 1008 ईस्वी में सुखपाल राजा था। वहीद पेशावर 1008 से 1009 ईस्वी में हिंदू शाही राजा आनंदपाल था। नारायणपुर अलवर 1009 ईस्वी में स्थानीय अगात्य शासक था। फिर फिर से मुल्तान में 1010 ईस्वी में उस टाइम राजा था सुखपाल। उसके बाद नौवा थानेश्वर 1013 से 1014 ईस्वी में राजा राम था। फिर उसके बाद नंदन 1014 में त्रिलोचन पाल राजा था। फिर ग्यारहवा था कश्मीर, जो कि 1015 से 1016 ईस्वी में संग्राम लाहौर में। फिर मथुरा व कन्नौज 1018 से 1019 ईस्वी में प्रतिहार राज्यपाल था उस टाइम। कलिंजर 1019 में चंदेल एवं त्रिलोचन पाल था उस टाइम राजा। कश्मीर फिर से 1021 ईस्वी में स्त्री शासिका था उस टाइम। ग्वालियर व कलिंजर 1022 गढ़ चंदेल था उस टाइम। फिर 16 में सोमनाथ मंदिर 1025 से 1026 के बीच में उस टाइम भीमदेव था। सिंध के जाट 1027 जाट शासक था उस टाइम। अब हम मोहम्मद गौरी के बारे में पढ़ते हैं। अफगानिस्तान में गजनवी वंश के पतन के बाद गौरी कबीले ने शक्ति प्राप्त करना शुरू कर दिया। गौर में जो वंश था उसे सांसबनी वंश कहा गया। मोहम्मद गौरी इस कबीले का शासक था। मोहम्मद गजनवी के विपरीत मोहम्मद गौरी मोहम्मद गजनवी के विपरीत मोहम्मद गौरी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना करना था। मोहम्मद गौरी ने भारत पर प्रथम आक्रमण एक हज़ार एक सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान पर किया। एक हज़ार अट्ठारह अठहत्तर ईस्वी के गुजरात आक्रमण के समय वह के शासक भीम द्वितीय मूलराज ने गौरी को बंदी बना लिया, लेकिन बाद में छोड़ दिया था। गौरी के गौरी की भारत में प्रथम पराजय थी। इस समय के दौरान दिल्ली पर चौहान वंश के पृथ्वीराज चौहान द्वितीय का शासन था। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच दो लड़ाई लड़ी गई। पहला तराइन का प्रथम युद्ध और दूसरा तराइन का दूसरा युद्ध, जिसमें तराइन का प्रथम युद्ध में एक एक हज़ार ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी, जिसमें गौरी की दूसरी पराजय हुई।
तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में, जिसमें पृथ्वीराज की पराजय हुई, जिसमें पृथ्वीराज मारा गया था। तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद मोहम्मद गौरी ने दिल्ली और अजमेर पर नियंत्रण कर भारत में मुस्लिम साम्राज्य की नींव डाल दी। गौरी को ही भारत में मुस्लिम साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। कन्नौज विजय के पश्चात मोहम्मद गौरी के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है और दूसरी ओर कलमा अरबी खुदा हुआ था, जिस पर देवनागरी लिपि में मोहम्मद बिन साम अंकित था। मोहम्मद गौरी ने छप्पन ग्रेन का दिल्ली कला नामक सिक्का चलाया था। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के राजा जयचंद्र को हराया था। मोहम्मद गौरी के सेनापति बख्तियार खिलजी ने पूर्वी भारत को विजित किया और नालंदा व विक्रमशिला विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया। 1206 ईस्वी में गौरी कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का नेतृत्व सौंपकर वापस अपने गृह प्रांत के ओर चल और जाते समय दमयक नामक स्थान पर 15 मार्च 1206 ईस्वी को उसकी हत्या कर दी गई। मोहम्मद गौरी का भारत पर आक्रमण वर्ष का इधर राज्य शासक परिणाम सत्रह सौ सॉरी ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान शासक था उस टाइम करमाथी शासक परिणाम विजय हुआ उस टाइम। ग्यारह सौ छिहत्तर ईस्वी में उच्च करमाथी शासक था उस टाइम विजय हुआ। ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में अनहिलवाड़ गुजरात चालुक्य रानी नाइक देवी उस टाइम ये पराजय हुआ। फिर ग्यारह सौ उन्यासी में पेशावर शासक था मालिक खुसरो उस टाइम विजय हुआ। ग्यारह सौ इक्यासी में लाहौर मालिक खुसरो उस टाइम विजय हुआ। फिर ग्यारह सौ बयासी देवल व सिंध सुम्र शासक था उस टाइम भी विजय हुआ। ग्यारह सौ पचासी सियालकोट मालिक खुसरो विजय हुआ। ग्यारह सौ छियासी लाहौर मालिक खुसरा विजय हुआ उस टाइम भी। फिर ग्यारह सौ ग्यारह सौ नवासी ईस्वी में भटिंडा चौहान सूबेदार उस टाइम भी विजय हुआ। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी तराइन पृथ्वीराज चौहान के साथ उस टाइम पराजय हुआ। फिर ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में तराइन पृथ्वीराज चौहान के साथ विजय हुआ। ये दोनों युद्ध बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी हांसी कुहराम सुरत सुथा व दिल्ली ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में कन्नौज चंदावर जयचंद्र शासक था, विजय हुआ उस टाइम। ग्यारह सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी में बयाना कुमारपाल उस टाइम विजय हुआ। ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी में ग्वालियर सुलक्षण पाल उस टाइम भी विजय हुआ। फ्रेंड्स तो दोस्तों अब ये दो टॉपिक आज कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए होगा तो आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा, तो आपको उसके लिए आपको अपना जीमेल आईडी कमेंट करना है, उसमें आपको मैं सेंड कर दूंगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।